अध्यान थे अध्यान विवन स्वागत आप सभी का टीचर्स एड़ा कि शांदर पैट्फॉर्म पर स्वागत आप सभी का वेल्कम स्टूडेंट्स कैसे आप सब आज आप सब के लिए में गुड्न्यूज लेके आयों कि आज क्या है जैसे कि आप सब को पता है कि पेपर वन स्टूडेंट्ट्स असरप का एप सब को पता है कि पेपर वन उग्त आप सब कर दो नएक प्रसों यानि कि मंदे से है जहां जहां से हम जो पेपर वन है वो आपका जो क्या है paper 1 start होने वाला है साथ ही साथ एक good news क्या है आपके पास कि अब teacher सद्डा आप सभी students के लिए UGC net paper 2 यानि कि जो हमारी commerce है paper 2 जो कि मैं पढ़ाने वाली वो paper 2 commerce का भी जो आपका batch वो start हो रहा है 23rd August यानि कि रक्षा बंदन से एक दिन next day ही आप सभी students के लिए क्या है UGC net paper 2 commerce के लिए क्या हो रहा है batch start हो रहा है नमस्ते जी नमस्ते शेफाली आदव कैसे हो आप सब तो हमारे साथ जूढ़ना ना भूलिएगा जो इस batch की हमारी timing है वो 10.30 p.m. नहीं ए.m. morning, सुभै साड़े 10 से साड़े 11 रहेगी क्या रहेगी सुभै साड़े 10 से साड़े 11 पेपर 2 commerce के लिए जो भी students आपने आपको एन्रोल करना चाहते है जो पढ़ना चाहते क्योंकि हम यहाँ पर आपको educator बनाने में आपकी concept को build करने पे हम ध्यान देंगे और हम आपको इतना material प्रोवाइड करेंगे इतने pdf देंगे मलब आपको इतना सारा कुछ सिखाया जाएगा पढ़ाया जाएगा समझाया जाएगा भी concept को build किया जाएगा तो आपको कहीं और जाने की need ही नहीं होगी और हाँ गाइस सिर्फ एक बार जो हमारी जो classes है एक बार उन्हें पांच दिन तक लेके दें क्योंकि पांच दिन का जो हमारा वो डेमो फ्री रहेगा आप पांच दिन तक उन classes को लेके देखिए अगर पांच दिन के बाद आपको satisfaction ना मिले कि हाँ हमें यहाँ से इन कुछ पढ़ने को कुछ शीखने को कुछ नया समझने को नहीं मेरा तो डेफिनेटली आप बैच को परचेज मत कीजिए गा लेकिन प्लीज आप सबसे रिक्वेस्टर की फाइव डेज तो आप क्लासिस को लगाना डेमो फ्री है वो बिल्कुल फाइव डेज आप क्लासिस को बिल्ड क्योंकि आप सभी क्या हो सीनियर मॉस्ट आप सब को क्या करना है युजी सी नेट के एक्जाम को कौलिफाई करके जेएव एक्जाम कौलिफाई करके स्कूल अपकी नॉलेज एन्हांसिंग पर धेने वाले यह नहीं कि बस आपको दोड में लगे हुए हैं और भी जहां पर लोगों के पास कोई प्रोबलम नहीं होती है तो वह अपना इजली जो कोचिंग आओ वो कर सकते हैं लेकिन हमारा जो मेंन मौटिव है गाउं गाउं तो जो रूरल एरिया जहां पर लोगों के पास अपॉर्चुनिटीज नहीं है, कॉलेजिस में या कॉचिंग जाने के लिए उनके पास फंड्स नहीं है, तो हमने इसी लिए आप सभी स्टुडेंट्स के लिए क्या बहुती कम अमाउंट में, बहुती कम अमाउंट में आपको अपने डोस रैप है और ओनलाइन, ताकि एक तो कोरोना का भी टाइम है, सेकिंड आपके पास के है, रूरल एरिया में, जो रूरल एरिया की स्टुडेंट्स है, वो गाउं तक, शहरों तक, बड़ी-बड़ी कॉचिंग जो इंस्टुड़ आ, बड़े-बड़ी शहरों वहां तक नहीं जा सकते हैं, तक नहीं जा सकते हैं, आप सभी स्टुडेंट्स के लिए क्या है, हम टीचर सद्डा, यूजिसनेट पेपर टु का जो बैच है, वो ला रहे हैं और वो भी बहुत कम अमाउंट पे, जितनी भी आपकी, अगर आप Y337, जो की मेरा कोड़, अगर आप इस कोड़ को यूज करते हुए, बैच को परचेज करते हुए, तो आपको 77% की डिसकाउंट मिल जाएगी, घर बैठे, बिल्कुल आपको क्या करना है, जो हमारा ये कोड़ है Y337, जो की मेरा कोड़, अगर आप इस कोड़ को यूज करते हुए, बैच को परचेज करोगे, तो 77% की आपको क्या मिलेगी, डिसकाउंट और वह भी घर बैठे, क्योंकि हमारा मेन मोटीव एजुकेटर्स बनाना है, आपकी नॉलेज को एन्हांस करना है, और जो बिलकुल ग्राउंड लेवल के जो रूरल एरिया जिनकी रीच बड़े शहरों की कोचिंग तक नहीं होती है, कि जो बड़े शहर के होते हैं उनके हैं उनके पास तो सभी के बॉपरचुनिटीचे नारे संसाद अवलेबल होते हैं जो होता है कि लोग जो एक नर्मल बैग्डाून्ट से उते हैं मैं कोई हाइफ़ाइ नहीं हूं मेरे स्कूलिंग ए便क तरह से हिंदी मीडियम से मैं पढ़ी हूँ और वही सब मैं तो मैं ये सब जानते हूँ कि एक जो स्टूडेंट है बस आप में क्या है पढ़ने की लगन होनी चा array आप में है क्या हमारे साथ जूड़े रहिए प्लाट पर और योजी सीने तू का बेच है 23 ऑउगसस से स्टार्ट होने जा रहा है और जो पेपर वन का बैच है वो हमारा Monday यानि की 9th August जो 9th August coming 9th August है इस 9th August से हमारा Paper 1 का जो बैच वो स्टार्ट होने जा रहा है तो guys फटा-फट हमारे साथ जुड़िए और बैच को पर्चेस करिए और अपने जो educator बनने का सपना है उसको लाइव कीजिए जीए उसको अपने ड्रीम्स को बढ़ा रखो क्योंकि अगर आप ड्रीम्स बढ़े रखोगे तभी आप एक सक्सेस्फुल परसन बन पाओगे तो guys इसी के साथ मैं हम आगे बढ़ते हैं हमारी जो क्लास है paper 1 के लिए उसके लिए मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ previous year questions जो हमारे series चल रही है तो first question है इसमें हमारा in the two sets given below set 1 provides the format of presentation and set 2 gives the distinct feature to go with them set 1 में क्या है आपकी format of presentations given है set 2 में आपकी features given आपको क्या करना है इन दोनों को आपस में match करना कि कौनसी feature कौनसे format of presentation को define करती है guys 20 second का आपके पास time है फटा फटा आंसर कीजिए कि कौनसा किसका क्या answer रहेगा अगर वीडियो पसंद आई हो समझ में आ रहा हो तो like please किए जरूर वीडियो को like कीजिए और share कीजिए इसको जितना जादा हो उसके जितने UGC net की जितने भी aspirants है सब तक यह वीडियो आपकी पहुंच जानी चाहिए ताकि successful जो बिलकुल हमारे ground level पे students हैं जो जिनकी reach नहीं है बड़े शहरों की coaching तक वहां तक हमारा जो है main motive कि वो किसी ना किसी तरीके से बस क्या है education को क्योंकि education क्या है बहुत ही important एक person की life को उसके career को बनाने के लिए education क्या बहुत ज्यादा important है तो और वो education जैसे आज के time में अगर हम बात करें तो education क्या है सब के लिए बहुत ज़रूरी है और जो हमारे ground level पर है जो बहु बहुत ही nominal amount पर बहुत ही nominal amount पर और अपके घर बैठे आप अपने comfortable john से ही क्या कर सकता है classes ले सकता है live classes रहेगी आपका recorded classes भी आपको दी जाएंगी साथ ही साथ क्या है आपको PDF की form में सारा का सारा data भी दिया जाएगा doubt session भी रहेंगे doubt में यह नहीं है कि आप सिर्फ डारेक doubt session यह नहीं है कि सिर्फ मैं आपको यहां पढ़ाय जारे और आपकी नहीं सुन्री बल्कि एक interactive session रहेगा यहां से मैं आप से कुछ भी पूछ सकती और वही से आप भी हम से अपने जो doubt से वो पूछ सकता है कोई suggestion तो वह भी आप दे सकते हैं तो guys यह है हमारा question तो इसमें प तो जो आपकी thesis or dissertation, thesis or dissertation systematic prescribed format systematic prescribed format की जो हमारी thesis or dissertation उसका क्या होता है systematic और prescribed जो jrf students है या फिर जो phd करना चाहते है उनको phd में क्या है अपनी thesis dissertation लिखनी होता है उसका क्या systematic format होता है कि starting आ जो first page उसका आप यह रहेगा second इंडेक्स रहेगा third पर प्रीफेस रहेगा फिर आपका क्या introduction आएगा फिर आपकी क्या है literature review आएगा देन आपके objectives, hypothesis, research की findings वगेरा, research का आपका design वगेरा यह सब होंगे उसमें उसके बाद आपका data analysis and data interpretation रहता है उसके बाद आपके suggestions रहते हैं उसके बाद आपके references यह बिब्लोग्रेफ रहते है उसके बाद आपका जो भी आपके extra हैं वो सब होते हैं तो क्या है thesis or dissertation का क्या होता है systematic prescribed format होता है जो हमें thesis बनाते हो में follow करना होता है तो second है आपका B का fourth research paper research paper क्या होता है presentation on a summary of research done कि जो research आप कर चुके है नमस्ते जी नमस्ते जागरत श्रीवास्तव कैसे हो तो जो research paper है वो क्या होता है research paper जो मतलब thesis तो क्या है आपने पूरी जो आप objectives लेकर चले हो उन सभी objectives पे आपको 200-300 page के regarding अपनी research को लिखना होता है research paper उसी का एक छोटा रूप है तो उसी को हम thesis कह सकते हो चोटे level पर बात करें कि अगर आपसी 15-20 pages की एक जो research problem है उसको उसको पर research करें that is your research paper तो वो हती है presentation on a summary of research done कि आपने क्या research किया है उसकी summary की presentation calls your research paper then है आपकी workshop workshop क्या होती है आपकी target oriented group based reflection workshop is your target oriented group based reflection workshop में क्या होता है कुछ students होते हैं उनको enroll करा के कुछ ना कुछ practically उनको समझाया जाता है सिखाया जाता है मलब पहले उनको पहले समझाया जाएगा समझाने के बाद फिर उनका प्रेक्टीकली experience भी उनका कराया जाता है जैसे आपको कुछ भी चीज समझाया गए कि यह चीज जो research paper है कोई भी कि किस तरीके से उसको लिखना है कि जैसे हमें SLR पे अगर हम बात करें systematic literature review systematic literature review तो इसके बारे में आपकी क्या है workshop है तो पहले तो आपको यह बता जाए कि systematic literature review क्या होता है इसको कैसे किया जाता है पहले तो आपको theoretical knowledge दी जाएगी theoretical knowledge देने के बाद आपको practically कि आप खुद आठ से दस जो research paper है उनका literature review करके दिखाओ आप खुद practically उन चीजों को करता हो है experience मतलब एक तो पहले आपको theoretical knowledge दी गई आठ से दस लोगों का एक group बना दिया फिर उनको सिखाया इस तरीके से हमारा workshop रहती है workshop में mainly आपका क्या है आपको practical knowledge के ओपर ज्यादा ध्यान दिया जाता है उसके बाद है हमारा seminar seminar is your reflective deliberations based on specific themes seminar और workshop में यही है seminar और workshop आपकी same होती है फरक क्या है workshop में आपको practical ही सिखाया ज जाता है और जो seminar है उसमें आपको practical ही नई होता है सिर्फ आपको theoretical knowledge दी जाती है तो यह था आपका question with explanation बढ़ते है next question की तरफ next question है आपका which of the following statements best reflect the meaning of and characteristics of research कि इन में से कौन सा research के मेनी और characteristics हो सबसे best बताता है यह 4-5 point आपके पास given है और आपसे यह पूछा गया कि आप से research का जो best meaning और characteristics आपको इन में से किस की दिखाये देते कि कौन सा जो point है जो research को बिल्कुल best क्या कर रहा है reflect कर रहा है बताओ students hurry up वीडियो को like करना ना भूले 5, 4, 3, 2, and 1 and the right answer is A, C, and F A, C, and F A क्या कहरा है research means challenging the status Q यानि कि research में हम क्या करते हैं जो already हमारी problem है नमस्ते जी नमस्ते अभी मन्यू बदोरिया तो जो हमारी research उसमें हम क्या करते हैं challenge करते हैं कि जो एक already हमारी problem हो उसको solution कि उस problem को हमें किस तरीके सो उसको solution करना क्या हमारे objective रहेंगे hypothesis क्या रहेंगे research design हमारा क्या रहेंगा questionnaires क्या होंगे हमारे variables क्या होंगे उसके बाद research is just synthesis of deductive and inductive process synthesis of deductive and inductive deductive और inductive हमारी क्या है दो process होते हैं जिनको हम अपने class में हमने पहले भी discuss किया है inductive और deductive इनमें क्या होता है एक में हम क्या करते है जन्रल टू पर्टीकुलर और inductive में हमारा होता है particular to general की बात करते हैं यानि कि जो चीजे अल्रेडी generalized है पहले तो उनको generalized मतलब पहले वो क्या है generalized और फिर हम generalize से क्या जाते है particular पर जाते हैं specific to और जो हमारी inductive होते हैं उसमें हम क्या है particular to journal यानि कि पहले कोई particular बात करेंगे और फिर particular से हम क्या जाएंगे generalization पे तो research के अंदर हम यही कहते हैं कि दोनों perspective से हम इसमें काम करते हैं next research is a critical and passionate search of knowledge क्या है यह critical critical यानि कि mind से आपकी जो thinking है बेनली research में आपकी thinking ही देखी जाते कि आपके क्योंकि इसमें क्या है और लोगों ने उसी problem के उपर बहुत सारा काम के आतर आपको भी same उनी objectives पर उसी same problem पर क्या करना होता है काम करना होता है sorry to same same objective नहीं होते problem जो है वो same होते है लेकिन उस problem का solution क्योंकि कोई क्योंकि हर एक जो परसन है उस हर एक परसन की जो thinking है किसी particular चीज को लेकर वो क्या होती है different होती है अब मेरी किसी चीज के regarding क्या है different है आप सब की हो सकते है उसके regarding different हो तो हर एक person का अपना point of view होता है हर एक चीज को बतानेगा तो research में भी हम यहीं करते है क्या कि जो हमारा point of view है किसी particular situation को लेकर हमें उसी के ओपर अपना point of view बतानो तो research का मतलब होता है वही चीज लेकिन उसको एक नए तरीके से बताना नए way से बताना नए ढंग से बताना objectives हमारे different रहेंगे hypothesis हमारे different रहेंगी लेकिन जो already उसके काम हो चुका है उससे हमें guidance मिलते कि लोगों ने उसको उपर किस तरीके से काम किया था तो यह क्रिटिकल है मतलब thinking है thinking के उपर आपकी आपकी थिंकिंग कितना उसके उपर क्योंकि इसमें सारा जो काम आपका thinking बेस रहते है और passionate कि आपको क्या होना चाहिए research के लिए क्योंकि अगर आप passionate नहीं है उसकाम को करने के लिए तो research आपको एक बर्ड़न लगे लिए कि अगर आप passionate है तो आपको वह चीज करने में बहुत मजाएगा आप एंजोए करके उसको करोगे तो research के passionate search for knowledge कि कुछ ना कुछ सीखने का कुछ नहीं knowledge को गेन करने की क्या है passionate और critical है तो these are the points which is best reflect the meaning and characteristics of research next question है आपका दो हैं आपके पास given same वही set one set two set one में research methods आपके given है set two में आपके critical features given है कि experimental method की क्या feature x post facto method की क्या feature से historical method की क्या है और एथो ethnographic method की क्या है time starts for our students बताइए क्या answer रहेगा आपके according experimental method experimental method में क्या होता है हमारा mainly cause and effect का relationship हम देखते हैं जो हमारी experimental method होता है उस experimental method में हम क्या करते हैं cause and effect का देखते हैं तो cause and effect है आपका fourth एका रहेगा जी आपका fourth fourth आपका एकी option में है बी का होगा exposed factor method exposed factor method probing into the causal factors from the observed की जो हमारे observed है उस observed में से हम क्या करते हैं causal बिलकुल सहीं first option is your correct answer historical method में आपका रहेगा establishing the pattern of events which have happened through primary and secondary sources बढ़ते हैं next question की तरफ next question है आपका which devices from the list given below will form part of formative evaluation क्या पुछा गया कि आपका formative evaluation इन में से क्या कौन सी चीज आपकी formative evaluation को show करती है formative evaluation क्या हमारे teaching method का एक evaluation है कि हमारे teaching method है उनका एक method है formative evaluation formative evaluation क्या होता है जिसमें आप during the session यानि कि जब teacher आपको पढ़ा रहा है उसी time during the session ही क्या की जाती है evaluation की जाती है यानि कि जो students है उनका evaluation during the session ही क्या ज़िए सब्सक्राइब जैसे हमारी ये live class चल रही है live class में आपके सामने questions है आप side by side उनके क्या कर रहे हो answer कर रहे हो answer कर रहे हो answer देके comment कर रहे हो तो यहीं से पता चल जाए कि कौन सा student का जो answer वो ठीक है और कौन से student का जो answer वो क्या है गलत है यहीं कि जब session चल रहा है during the class ही जो students उनका evaluation हो जाता है that is your formative evaluation that is your formative evaluation तो आपका right answer है conducting a quiz session नहीं giving multiple choice type questions no giving a mastery test no providing corrective feedback during discussions बिल्कुल कि during discussion ही क्या दी जाती है feedback दी जाती है encouraging opportunity for metacognitive thinking बिल्कुल metacognitive thinking के लिए उनको encourage के जाती है कि जब session class चल रही है class चल रही है अगर उसी time आपको कोई doubt आ रहा है कोई suggestion आ रहा है तो आप उसी time पर पूछ सकते हो और बता सकते हैं कि जब आपकी class चल रहा है उसी time पर जो भी actions रहते हैं जो reactions रहते हैं वही सब आपकी क्या क्या लगती है formative evaluation तो D E and grading students performance और फाइव पॉइंट scale so आपका right answer है A, D and E A, D and E D, E and A conducting a quiz session sorry guys यह ठीक था आपका grading नहीं होती है इसमें तो right answer है आपका A, D and E quiz session जैसे कि अभी question चल रहे है right second आपका corrective feedback during discussion and encouraging the thinking बढ़ते हैं next question की तरफ next question है आपका in order to promote direct learning which of the following methods would be best suited कि direct learning को बढ़ाने के लिए इन में से कौन सा method सबसे सही रहेगा direct learning direct learning क्या होती है जिसमें teacher और जो students वो directly क्या कर रहे हैं interact कर रहे हैं क्या कर रहे हैं डारेक्टली interact कर रहे हैं वो method आपका क्या कहलाता है direct learning यानि कि जिसमें students वो directly पढ़ नहीं है directly उनके जो interactions आपस में बिल्कुल directly रहते हैं नमस्ते जी नमस्ते कैसे हो आप सब प्लीज वीडियो को लाइक करो और शेयर करो शेयर करना मत भूलो क्योंकि हमारा paper 1 और paper 2 दोनों के लिए बैच आरे तो students जिन students के पास जो यूजी सी नेट को क्वालिफाई करना जाते हैं जी आरे एफ के एग्जाम को क्वालिफाई करना चाते हैं कल के assistant professor बना चाते हैं college और university में पढ़ाना चाते हैं research field में जाना चाते हैं सभी students जो आप सब अपने क्या है बिलकुल उसको चाहते हो कि हां हमें होना ही है हमें एक motivation की हमें इस exam को क्वालिफाई करना ही है हमें teacher बनना ही है तो please आप सब उन सब को क्या करो इस video को share करो और mainly उन students को करो जो बिलकुल ground level पर है जो rural areas जिनके पास साधन नहीं है coaching लेने के लिए funds नहीं है और उनके पास बड़े शहरों में जाने के लिए और वैसे भी अप तो corona है कि जैसे हम वैसे भी नहीं जा सकते तो ऐसे students के साथ प्लीज आप सबसे request है कि उन students के साथ जिनके पास साधन है कि हमारा जो में मोटीव है वह यही है क्योंकि जो बड़े शहर है वहां पर तो लोग पास साधन होते हैं वह फीस भी दे सकते हैं जादे से ज्यादा फीस भी कर सकते हैं सब कुछ कर सकते हैं वहाँ पर अच्छी से अच्छी सब के पास कोचिंग के बहुत सारे सेंटर लेकिन हमारा जो में मोटीव है उन students को गाइड करना है उन students को सिजेशन्स देना है उन students को पढ़ाना है जो बिल्कुल ground level से है बिल्कुल rural area से है और वो अपने ला सिसीनेट पेपर वन और पेपर टू के जो बैच है उनको लाँच किया है और जो उनकी फीस है वह भी बहुत नॉमिनल रखी गई है तो गाइस हम अपनी तरफ से तो पूरे अफ़र्स करें हैं कि बिल्कुल ground level पे जो रूरल area जा ओल ओवर इंडिया जो बिल्कुल छोटे वीडियो को क्या है शेर कीजिए ताकि कोई भी स्टूडेंट इस जो अपोर्चनिटी आपको मिल रही है बिल्कुल नॉमिनल आउंट पे इसको आप छोड़े नहीं प्लीज गाइस लाइक भी कीजिए वीडियो को और शेर भी कीजिए उन सभी स्टूडेंट के लिए क्यो पाके स्टूडेंट्स है वो भी रहें तो आप सबसे बस एक ही रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करो और शेर करो बिल्कुल उन रूरल एरिया के स्टूडेंट्स तक जो कुछ ना कुछ अपनी लाइफ में बनना चातेर उनके पास साधन नहीं है या किसी भी रीजन से वो कोचिंग नहीं ले सकते हैं तो बिल्कुल आप मोबाइल के थूँ आप पढ़ सकते हो और वो भी बिल्कुल नॉमिनल सी अमाउंट पे करके और साथी साथ आपको मैं बता दूँ Y337 इस कोड को अगर आप यूज करते हुए परचेज करोगे तो आपको 77% की डिसकाउं मिलेगी 77% स्टार्टिंग में हो सकता है कि आपको जो प्राइस वो जादा दिखे लेकिन अगर आप इस कोड को यूज करोगे तो 77% मालो 1000 रुपे का प्राइस रखा गया है तो 77 यानि की 770 रुपे तो उसमें से आपको डिसकाउंट के मिल जाएंग और 330 रुपे में 330 तो आई थिंग हर एक स्टूडेंट जो पढ़ना जाता है कुछ न कुछ बना जाता आगए जाके कॉलिज उनिवस्टी में पढ़ाना भी चाता है और जो अपनी लाइव में क्या कुछ बढ़ा करने का अगर सोच रहा तो वो 330 रुपे तो आराम से पे कर सकता है कोई इसका प्रोजेक्ट मेथड प्रोजेक्ट मेथड क्या है डारेक्ट लर्निंग को प्रमोट करता है प्रोजेक्ट मेथड जैसे यही है प्रोजेक्ट आपको प्रोजेक्ट लगाके पीपीटी के उत्रू आप सबको पढ़ाया जाता है next question है जी आपका from the following list of learner characteristics कि जो learner है learner यानि कि जो सीखने वाला है समझने वाला जिसको हम student भी कह सकते हैं experience भी कह सकते हैं ठीक है तो इस list में से learner की characteristics को identify कीजिए which will be helpful in ensuring effectiveness of teaching यानि कि learner की कौन सी characteristics क्या करती है teaching की effectiveness को increase करती है teaching की effectiveness को ensure करती है learner की कौन सी basically हमें क्या बताना है learner की characteristics लेकिन किस context में बतानी है जिससे teaching क्या है वो effectiveness हो सके तो यह आपके पास है five five to six points आपको सामने दिख रहे हैं for our students बताइए क्या answer रहेगा आपका first point है जैसे extent to which learner ओबेदा school system जी नहीं यह कोई माइनने नहीं रखता कि जो learn है रहे वो school system वो किस तरीके से ओबे कर रहा है उससे आपकी teaching effectiveness का पता चलेगा learner's level of motivation बिल्कुल कि learner का सीखने का सीखने का क्या उसका level है वो अपने काम के लिए कितना passionate है उसको सीखने की कितनी भूक है एक तरीके से राइट का उसका level क्या है motivation का वो क्या है teaching की effectiveness को बया करेगा feeling of learner towards the social system जी नहीं social system के regarding जो learner है उसकी क्या feeling है doesn't matter वो उसका teaching से कोई लेना देना नहीं है learner interest in sports and game इसका भी teaching से रिलेटिड नहीं है कि learner का sports में या games में क्या है कितना interest आइससका teaching से की effectiveness से कोई लेना देना नहीं है prior experience of the learner बिलकुल लर्नर का पहले का experience क्या रहा है वो उसका experience teaching को effectiveness बनाने में बिल्कुल लाबदायक है and interpersonal relations of learner कि learner का आपस में interpersonal आपस में और teachers के साथ दुसरों के साथ उसका relation कैसा है ये सबी चीजें क्या है teaching को effectiveness बनाने में help करेगी तो आपका right answer है B, E and F D answer B, E and F बिल्कुल बढ़ते हैं next question की तरफ Mr. आरिफ उद्दीन का अंसर आया B and D D, जी नहीं, D नहीं होगा देखो वैसे तो ये चीज ठीक है Mr. आरिफ कि learner interest in sports and game कि sports और game में उसका interest क्या है ये basic क्या है जो learner है उसकी characteristics है लेकिन वो teaching की effectiveness को वो कि question में क्या पुछा गया है learner की character पुछेगे लेकिन किस context में पुछेगे ये भी आप में ध्यान रखना है किस context में पुछेगे कि teaching को effectiveness बनाने के लिए learner की क्या क्या characteristics है तो उसके लिए आपका रहेगा prior experience, interpersonal relations and learner का level of motivation की वो सीखने की उसमें कितनी भूक है उसका पहले का experience कैसा रहा है सीखने के लिए गार्डी हो सकते है किसी का bad experience रहा हो किसी का good experience रहा हो राइट और उसका students का जो students है जो learner है उसका interpersonal relation कैसा है टीचर्स के साथ किस तरीके सा उसका relationship है तो यह सभी क्या है teaching को effectiveness बनाने में right है I hope आपको समझ में आया होगा बढ़ते हैं next question की तरफ next question है आपका below are given a number of key behaviors as well as helpful behaviors of effectiveness of teaching based on research evidence कि research पर यानि कि teaching को effectiveness बनाने के लिए इन में से कौन से आपके behavior है कि कौन से behavior teaching को effectiveness बनाते है यह आपसे question में पूछा गया है तो guys time है आपके पास 20 seconds फटा फटा आंसर कीजिए पूछा गया है which are key behavior and indicate your answer by selecting the court कि कौन से key behavior है जो हमारी teaching को क्या करते है effectiveness बनाते है इस question का students आप सभी answer देंगे answer देने के बाद मैं आपको explain करूंगी फटा फट 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and the answer is B, C and D is your correct answer की behavior क्या है questioning through content and process level questions कि जो आपका content है उसके regarding questions करना नमस्ते जी नमस्ते हेलो बबलू कैसे हो क्या है questioning through content and process level question की जो content आपको पढ़ाया जा रहा है क्या है जो content जो subject matter आपको पढ़ाया जा रहा है उसके regarding questions करना right and lesson clarity implying the extent to which presentations are not lesson clarity की जो आपको पढ़ाया जा रहा है उसकी clarity कितनी है वो क्या है teaching को effectiveness बनाएगी वो क्या करेगी teaching को effectiveness बनाएगे and probing which implies statement to encourage students to elaborate कि students को यह बताना कि students कितने तरिके से मदलब students को elaborate करने के लिए encourage करना elaborate का मतलब होता है उनको समझाना उनको सिखाना कि जो आपको समझ में आया है आप उसके regarding क्या करो उसको और ज्यादा इलाबोरेट करो उसको और जयादा एक्सप्रेस करो और जयादा खोजो मिल अब इलाबोरेट का मतलब होता है बिल्कुल जड तक जाना उसकी बारीक से बारीक छोटी से छोटी चीज तक जाना that is your elaboration यहनि कि कोई भी कोई भी आप टोपिक कर रहे हो कोई भी topic अगर आप पढ़ते हैं, जैसे हम teaching aptitude की बात करें, teaching aptitude में हमारा एक topic है, teaching methods, ठीक है, teaching evaluation methods में हमारा एक है formative evaluation, तो formative evaluation की बिल्कुल total A to Z information, A to Z information, कि उसकी बारीक से बारीक छोटी-छोटी हर एक चीज को जब आपको उसकी सारी चीज के बारें पता होगा, तो students को इसी चीज के लिए encourage करने कि बिल्कुल बारीक से बारीक छोटी-छोटी-छोटी चीज तक जो भी topic है, उसकी बिल्कुल हिं जड़ तक जाए और फिर उस चीज़ को concept को समझे तो ये तीनों जो हमारे behavior हैं वो क्या करते हैं teaching effectiveness को बया करते हैं Hello जी Hello जी अपारी कैसे हो Next question है जी आपका In communicating in a classroom situation Which one of the following approaches will be considered most appropriate नहीं कि जब हम classroom में क्या कर रहे हो Communication कर रहे हो तो इन में से कौन सा method आपका सहीं रहेगा एक classroom में communication करते हुए कौन सा method कौन सी approach आपकी सबसे ज़्यादा most appropriate रहेगी बताओ students फटाफट हरी अप 20 seconds का time है 20 seconds में फटाफट answer कीजिए कि classroom में communication क्योंकि जो students है जो UGC net experience है उनको कल को क्या गरना है जाके पढ़ाना ही है colleges में universities में राइट तो उनको क्या करना पड़ेगा classroom में पढ़ाना है communication करना होगा तो हमारे UGC net के examiner इसी तरीके questions रहते हैं कि आपका teaching aptitude है communication है ICT है research है मलब एक तरीके से बिल्कुल क्या है जो आपको in future काम करना है उसी के regarding आपसे क्या है questioning की जाती है exam बे वैसे तो हमारे जैसे bank है bank की SSC के अगर कोई भी competitive exam की बात करें तो उसमें क्या है हमसे उस तरह के questions पूछे जाते हैं हमारी जोब से related ही नहीं होते बैंक है उसमें आपको reasoning maths यह सब करना होता वो आपकी job से related ही नहीं है राइट अगर हम बात करें लेकिन जो UGC net का exam है इसमें आपसे जो questions पूछे जाते हैं वो सारे questions आपको future में आपसे ही related है मलब आपको जो काम future में करना उसी से related आपका जो है test लिया जाता है उसी के regarding आपसे questioning की जाते कि आपका mental level क्या रहेगा आप research कितने अच्छे से कर सकता आपकी thinking क्या है आपका teaching का way क्या रहेगा communication कैसे करोगे और जो आपका main subject है वो तो ही है तो UGC net के exam में जो आप future में करोगे बिल्कुल मलब related है आपसे बिल्कुल totally related कि जो आप यहाँ पर questions आपसे पूछे जाएंगे वो ही सब आपको future में करना है तो communication करते हुए classroom में communication करते हुए कौन सी approach सबसे best है तो answer है आपका empathetic and pragmatic empathetic and pragmatic empathetic and pragmatic communication का मतलब क्या होता है जिसमें क्या है student के साथ interactions की जाती है मरला उनको समझाया जाते सिखाया जाते बिल्कुल open रहता है उनके साथ formal informal जिस भी वे है उनी वे से क्या है students की mentality को समझे जो सामने वाला है जिसको हम समझा रहे हैं students है जैसे हम students की बात करें तो students की understanding level को समझ के उनको सारी वाला जिसको हम समझाना है जिसको हम सिखाना है उसके understanding level के according हम उसको क्या करते हैं समझाते और सिखाते हैं तो classroom में communication करते हो है हमें जो हमारे students है उनके level के according ही उनको समझाया और सिखाया जाता है next question है आपका a teacher decides to form six group of students and assign a sub theme to each group for discussion and reporting एक teacher है एक teacher ने छे students का एक group बनाया और उनको एक sub theme दी गई हर एक group को for discussion कि आप सबको एक topic के ओपर topic दे देगा और उस topic के ओपर आप सबको क्या करनी है discussion करनी और फिर उसके ओपर report देनी है तो which kind of communication model will best describe his or her strategy in this regard कि कौन सा model सबसे ज्यादा सहीं रहेगा situation आपको दे दी गई है कि आप एक teacher है ठिक है ? एक teacher है और teacher ने 6 student का एक group बनाया है to form 6 group of students, students के 6 group बनाय है ठीक है ? और सभी जो group है उन group में क्या दिया गया है उनको एक sub theme दी गई है उनको एक topic दियागा और उस topic के उपर उनको क्या कहा गया कि आप लोग को discussion करनी है और discussion करके फिर अपनी report जिए वो submit करनी है तो इसमें कौन सा model आपका सबसे सही रहेगा सचो guys फटा फटा अंसर कीजिए कौन सा method है वो जो सबसे सही रहेगा इस situation में मिस्टर आरिफ कहा रहे है सी होरीजेंटल मॉडल होरीजेंटल कैसे होगा होरीजेंटल होता है आपका ये मलब अगर हम सिंपल बात करें ये होता है आपका होरीजेंटल मलब यहाँ पर students teacher यहां पर तो जो लेवल हो बढ़ गया ना या कि एक स्टूडेंट का लेवल यह एक ये तो ये नहीं होगा छॉरी जेंटल तो नहीं होगा ली नियर होता है ये म blossigegan a क्यां चिहानी कर रहे हैं उनका क्या है और यहांपर यह पर आपक बन लगनागए तो हॉरीज мож lige और linear तो आपका होगा नहीं, बच गए आपके पास दो transactional and interactional, transactional and interactional, तो आपका right answer रहेगा transactional, interactional भी नहीं रहेगा, interactional भी नहीं रहेगा, क्यों नहीं रहेगा, क्योंकि देखो confusion, UGC ननने ये question क्यों दिया, क्यों हर कोई जब इसको सोचेगा तो वो interactional को ही बोलेगा, जैसे आप सबने भी गलती किये, ठीक है interaction का मतलब होता है, interaction करना आपस में, लेकिन यहाँ पर क्या चीज़ दी गई है, हर group आपस में क्या करेगा, discussion करेगा और फिर उसकी क्या करेगा, reporting और interactional model है, उस interactional model में हमारा जो teacher है और जो student है, उसके बीच में interaction होती है, teacher student से, और student teacher से interaction करता है, लेकिन यहाँ पर जो discussion होगी, वो students की आपस में discussion होगी, जो students है, उनकी आपस में discussion होगी, तो interactional model भी नहीं है, तो बच गया आपका सिर्फ एक transactional model, transactional model is your right answer, समझो question को की question में पुछा क्या कहा गया है, एक teacher उसने students है, उनके छे ग्रूप बनाया और उनको एक topic दिया कहा, और उनकी आपस में आप सब को क्या है, discussion करनी और फिर report करनी है, तो यहाँ पर जो interaction रहेगी, students की आपस में रहेगी, जबकि interactional, जो model है, communication का, उसका मतलब है कि teacher और student में interaction, राइट, तो transactional model is your right answer, next है आपका, which of the following constitute the paralanguage in communication, paralanguage, paralanguage का मतलब होते हैं, जो भी आपकी gestures है, जो भी आपकी gestures है, जैसे कि आपका facial expression है, facial expression हो गया, आपकी volume होगी, आपकी voice, यह सब आपकी body language, यहनि कि communication करते हुए, इन में से कौन सा आपका paralanguage को शो करता है, paralanguage, paralanguage मैंने आपको बता दिया किसे कहते है, paralanguage होते है, gestures हो गए, आपके facial expressions हो गए, आपकी volume हो गई, voice हो गई, body language, इन की पढ़ाते हुए, interaction करते हुए, जो एक teacher है, उसकी जो भी how भाव है, शारिडिक how भाव है, physical how भाव है, उसका face किस तरह से express कर रहा है, उसकी hands किस तरह से move कर रहा है, उसकी voice कहां पर जादा हो रही है, कहां पर कम रही हैं, सब को हम क्या कहते है, paralanguage, तो अब आपके पास सामने हैं, देखो, pitch of the voice, बिलकुल, internal noise, external noise, no, use of pose, and rate and volume of speech, कि जो आप पढ़ा रहे हैं, उसकी volume, और उसकी rate, और उसकी pitch, voice, यही सब आपके किस में आते हैं, paralanguage में, तो right answer रहेगा आपका, A, D, and E, A, D, and E, पिलकुल, right answer, बढ़ते हैं, next question की तरफ, next question है आपका, which of the following, which of the following, would influence the effectiveness of communication in classroom instruction in a critical way, कि इन में से कौन सा communication की effectiveness को influence करता है, इन में से कौन सा point, classroom communication में की effectiveness को क्या करता है, improve करता है, influence करता है, जी, बढ़कुल, सही, students, answer आ रहें, students के, बहुत बढ़िया, which of the following, would influence the effectiveness of communication in classroom instruction in a critical way, कि इन में से कौन सा point, classroom communication की effectiveness को influence करता है, तो आपका right answer है, teaching style preferred by the teacher while transacting, teaching style preferred by the teacher, कि जो teacher है, उसका पढ़ाने का तरीका कैसे है, उसका पढ़ाने क्योंकि बहुत सारे ऐसे teachers होते, जिनको नॉलेज तो बहुत जाद होते, लेकिन वो उसको उतने अच्छे धंग से एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, तो यह उनको नॉलेज तो है, उनको पता तो है, सारी चीज़े क्या, लेकिन उसको बताना कैसे, उसको एक्सप्रेस कैसे करना, वो अपनी फिलिंग्स को उसको एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, उतने ही अच्छे धंग से, जितने अच्छे धंग से उनको नॉलेज होती है, लेकिन कुछ टीचर्स हमारे ऐसे भी होते हैं, कुछ परसन ऐसे भी होते हैं, जिनको नॉलेज तो इतनी नहीं होती है, लेकिन उनका प्रेजेंटेशन, उनका स्टाइल, उनका बताने का तरीक्का, उनको समझाने का वे इस तरीके से होता है, कि उनको आज़ानी से समझ आलता है तो classroom communication की effectiveness को influence करने वाला है teacher का style कब teacher का कुछ सा style teaching style उसका पढ़ाने का क्या तरीका है तो B is the right answer Ashishwarma का बिर्कुर्ट सही answer आया है बढ़ते है next question की तरफ next question है आपका using a word processing software and image on page of a document is to be repeated on page 4 of the same document which of the following would enable this to happen बहुती simple सा question है की एक page 2 पे आपकी कोई भी एक image है एक कोई कि आप क्या है word processing software को use करते हुए page 2 पे आपकी कोई image है उस image को आपको क्या करना है page 4 पे repeat करना है same document उसी document में एक जो page है दो number second page है उस पे कोई image है उस image को आपको क्या करना है page 4 पे repeat करना है word processing software को use करते हो तो क्या आपका इसमें से कीजिए comment your answer देखते हैं किसका अंसर सबसे पहले और सबसे सहीं आएगा and the right answer is c आशीश वर्मा का बिल्कुल सहीं अंसर आया copy and paste well done आशीश बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बढ़िया बढ़ते है next question की तरफ next question है आपका दो सेट दिए गए CPU RAM ROM and LCD उनके functions आपको बताने की CPU क्या करती है RAM का क्या काम है ROM का क्या काम है और LCD का क्या काम है computer related है बहुत ही simple से question है आपके time start होता है आपका फड़ावट बताओ students क्या answer रहेगा CPU CPU का काम है control all the functions performed by the computer's other component CPU का क्या काम है आपका control all the functions performed by the computer's other component RAM ROM and LCD LCD है आपकी type of technology used on a flat screen monitor RAM or ROM अभी आपको बताना है क्या answer रहेगा इसका and the right answer is फड़ावट students hurry up answer कीजिए RAM होती है आपकी temporary storage RAM क्या है temporary storage also known as primary storage RAM क्या होती है हमारी primary storage और temporary battery और जो ROM है वो हमारी क्या होती है permanent that is not erased when the computer's power is turned off इसके regarding हमने class भी ली थी class में ही बताय था कि RAM क्या है और ROM क्या है question ठीक से दिखा नहीं जादा ही छोटा है जादा छोटा है तो आप screen को बड़ा कर लीजी ना थोड़ा आपने computer में screen को थोड़ा बड़ा कीजिए next question है आपका the gap between individuals in a society who are computer literate and have access to information resources like the internal and who don't is referred to as कि जो individual society में जिनको computer के बारे में knowledge है और computer की information है और ऐसे जिनको information नहीं है उन सब का जो gap है उस gap को हम क्या कहते है information overload, digital divide, ict divide और terabyte divide कि जो individual society के ऐसी individual जिनको computer के बारे में knowledge है information resources है कि computer को किस तरीके से run करना computer पे कैसे functioning की जाती है and those who don't और जिनको इस बारे में knowledge नहीं है तो उसके gap को हम क्या कहते है उसके gap को कहते है digital divide क्या कहते है digital divide, digital divide is your right answer last question है आपका in computer terminology which of the following best describe it device driver device driver हम किसे कहते है device driver and your time starts now देखते हैं कौहन सबसे पहले और सही answer देता है device driver क्या है किसे कहते है हम device driver last question of the session 2, 1 and the right answer is D software that allow interaction between peripheral devices and the operating system कि जो हमारी peripheral devices है और जो हमारा operating system है उन operating system और peripheral devices के बीच में interaction करने के लिए जिस software को हम use करते हैं वो software हमारा क्या क्या लाता है device driver G नहीं, hardware नहीं B, C, software, software software not the hardware software that allows interaction between peripheral and operating system that is your device driver तो यह थास guys आपके first paper के regarding questions MCQs, previous year questions I hope आप सबको यह question पसंद आया होंगे और आपको इन questions को करने से अपना level भी पता चला होगी आपको कहां पर आपको त्यारी करने की need है आप कितने पानी में है कौन सी unit आपकी strong है teaching में आपका कितना score है और research में आपको कितना score है और ICT communication में आपको कितना score कर रहे हो कौन सी आपके weak points है कौन सी आपके strong point है लिकिन questions को जो previous questions MCQs को करने से यह आपको यह सब पता चलेगा तो इसी तरह है कि और questions की practice के लिए हमारे साथ जुड़े रही है Teacher Sada के YouTube channel पर daily जो हमारी class से 2.30 पर paper 1 के लिए रहती है और 4.30 पर हमारी paper 2 जो कोमर से उसके लिए रहती है Thank you so much guys